नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी चैनल CPS Online में आज हमें स्टार्ट करने वाले हैं Class 8 Mathematics Chapter 3 Cubes and Cube Roots इसके पहले हमने Square and Square Roots के बारे में जान लिया है कैसे Squares हम find out करते हैं किसी number का कैसे Cube and Cube Roots स्वारी Square Roots कैसे find out करते हैं इस Chapter में हम numbers का Cube and Cube Roots कैसे find out करते हैं वह हम सीखेंगे बहुत ही आसान होता है बहुत सारे student को इसमें doubt होता है आपको घबराने की जरूत नहीं है doubt बिलकुल नहीं आना है इसमें आपको भस ध्यान से समझेगा दो चार methods हैं आपको सीखना है और similarly सारे questions आप से solve हो जाएंगे सबसे पहले हम cubes निकालना सेखेंगे cubes कैसे निकाल दे किसी भी number का perfect cube परफेक्ट क्या होता है जैसे मान लिजे आपके सामने example है 8 अगर मैं आप से पूछों is this number perfect cube तो इसका मालद आपको क्या चेक करना है कि क्या कोई ऐसा number है जिसकों मैं अगर लगातार तीन बार multiply करूं सेम नंबर को तो वह number आजाए तो क्या यह 2 को अगर हम 3 times multiply करेंगे तो ग्या 8 आएगा क्या हाँ बिलकुल आएगा यानि कि 2 का cube कितना होगा 8 होगा ऐसे अगर मैं पूछूँ कि 3 का cube कितना होगा 3 का cube कितना होगा तो 3 की power 3 का मतलब क्या होता है कि नीचे वाला जो number है इस number को जो power में number लिखावा है इतनी भार multiply करना है यानि कि 3 को 3 times multiply करना है तो कितना आजाएगे 27 तो 3 का cube कितना आ जाएगा 27 तो यह कहलाते हैं perfect cube किसी भी natural number का perfect cube क्या होता है उस natural number को 3 times multiply कर दीजे जो भी value आएगा वो आपका perfect cube हो जाएगा आपके सामने example कही सारे लिख्या है 1 का cube 2 का cube 3 का cube 4 का cube 5 का 6 का 7 8 9 10 तो आपके book में यह हाला के और आगे जितना आपको याद रखना है याद रख सकते हैं but at least आपको यह 1 से लेके 10 तक सारे cube root के value sorry cube के value आपको याद होने चाहिए तो क्योंकि आगे जो questions आएंगे बड़े-बड़े questions उसमें solve करने में आसानी होगे आपको आप directly किसी number को देखके आप idea लगा सकते हैं कि इसका cube root क्या होगा उसके लिए मैं कहा रहा हूं कि 1 से लेके 10 तक आपको सारे cube के value जो है वह आपको याद रखना है क्यूब मतलब क्या होता है आपको समझ में आगे ने क्यूब मतलब यह आप देखें किसी number का cube क्या होता है उसी number को three times multiply कर देना है वो cube क्या लाता है ठीक है square क्या होता था power में 2 होता था 2 की power 2 यानि कि 2 into 2 एसे यहाँ पर है 2 की power 3 2 की power 3 यानि कि क्या हो जाएगा 2 को 3 times multiply करना है और इसको multiply करने पर जो भी आंसर आएगा तो आपका cube हो जाएगा ठीक है परफेक्ट क्यूब क्या एक question दिया हुआ है आएम उसको solve करते है 1728 और पूछा है क्या 1728 एक परफेक्ट क्यूब है परफेक्ट क्यूब यानि कि किसी भी natural number का cube root है क्या यह ठीक है तो एक बाद चेक करते हैं हम चेक कैसे करेंगे बहुत ही यह पढ़ा रखा है आप उसमें भी आप जाके वीडियो देख सकते हैं कैसे factorization करते हैं कैसे multiples निकालते हैं ठीक है तो 1728 का हम factor निकालते हैं factor कैसे निकालते हैं सिंपल है सबसे छोटे नंबर से divide करना सुरू करिए जिससे वो divide होते हैं यहाँ पर 2 से divide करना सुरू किया और अब जितने भी नंबर आया ना इसको multiplication form में लिख दीजिए जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है आप देख सकते हैं यहाँ पर जो लिखा हुआ है देख रहा ना तू इन्टू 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 अब यह पूरा नंबर जो भी लिख दिया है जो जो factors हैं उतने times आप लिख द बन रहा है देखिए तू का एक और पेर बन रहा है और ट्रिपलेट बन रहा है फिर यहाँ पर भी ट्रिपलेट बन रहा है फिर यहाँ पर भी ट्रिपलेट बन रहा है तो यानि कि ट्रिपलेट बन रहा है तो आप क्या करिए हर एक ट्रिपलेट में से एक एक नंबर निका लिजे अगले वाले में 3 है 3 x 3 x 3 इसमें से एक 3 निकाल लिजे 3 चेक है इसमें से एक 3 आप निकाल लिजे अब इन तीनों को multiply कर दीजे कितना आएगा 2 x 2 4 4th reason 12 यानि कि यह 12 का cube है यह जो value है 1728 यह किसका cube है 12 का cube है चेक है हाला कि question आपको cube root निकालने को नहीं कहा था कि इसका cube root निकाली है किसका cube है यह आपसे बस पुछा था क्या perfect cube है तो perfect cube कैसे पता चल जाएगा डारेक्ट यहां पर अगर सभी numbers का जो factor आए हुए है जो आपने factor निकाला यहां पर उन सभी numbers का triplet बनता है देख रहे हैं न कोई number चूटा नहीं है सभी number जितने है न सेम numbers का triplet बन गया है और कोई number चूटा नहीं है यानि कि यह क्या है perfect cube है तो आप इंटू 3 x 7 x 7 x 7 triplets बनाई है तो यह क्या 7 का triplet बन रहा है हा बिल्कुल तो यह तो ठीक हो गया अगला number है 3 का triplet बन रहा है क्या नहीं यानि कि यह क्या है perfect cube नहीं है तो 3087 is not a perfect cube ठीक है आपको बस इतना ही लिग देना है क्योंकि 3 एक number है जिसका अगला इक्जामपल नहीं बन रहा है ठीक है तीन नंबर नहीं बन रहा है सेम नंबर का तो जब भी ऐसा कभी situation आएगा तो आपको नंबर perfect cube नहीं होगा ठीक है अगला example दिया है 392 392 का भी आप factor निकाले ठीक है यह रहा 392 इसका factor निकाले इसको मैंने multiplication form में लिख दिया ठीक है अब factor आपको देखिए में बढ़ बता भी दर रहें आसानी से 2 से डिवाइड करें 392 को तो 196 आएगा फिर वापस से 196 हो चेक करें यह किस से डिवाइड हो जागा सबसे छोटे नंबर से वापस से 2 से डिवाइड हो जागा 2 से फिर से डिवाइड क अब यह जो नंबर से हैं इनको आप ऐसे multiplication form में लिख लीजे तो 2 का एक triplet बनेगा फिर 7 का देखिए पेयर बन रहा है triplet नहीं बन पा रहा है तो triplet नहीं बनेगा यानि कि यह नंबर भी perfect cube नहीं है ठीक है perfect cube नहीं है अच्छा अगर यह ही पूछ देता अगर आपसे कि जैसे पिछले question में भी कि कौन सा नंबर हम multiply करें मैं इसको मिटायता हूं आपसे पूछ सकता है कि पहली बाद तो पूछेगा कि क्या 3087 perfect cube है कि नहीं ठीक है आपने पता कर लिया कि नहीं है perfect cube नहीं है तो अब क्या करना है अगर आप पूछ देगा कि कौन सा नंबर किस नंबर से सबसे छोटे नंबर से multiply करें कि यह perfect cube बन जाएगा 3087 perfect cube बन गया कि 7 x 7 x 7 यह तो एक perfect cube बन गया है इसमें 3 x 3 है अगर और 3 इसमें multiply होता तो यह भी triplet बन जाता है एक और 3 अगर इसमें multiply कर देते हैं तो 3 x 3 x 3 हो जाता है और 7 x 7 x 7 तो है ही तो 7 x 7 x 7 तो एक ट्रिपलेट बन जाता 3 x 3 x 3 ये भी एक ट्रिपलेट बन जाता तो आपका perfect Q हो जाता तो सबसे छोटा number कौन साम multiply करेंगे इस number में 3087 कि ये perfect Q हो जाए 3 ठेक है तो ऐसे भी question होगा अब ही आगे आप देखेंगे कि question पूछे जाएंगे अब जैसे यहां पर ही पूछ दिया है कि अगला question ही देखेंगे इह पर है what is the smallest number by which 392 may be divided so that quotient is perfect Q 392 को हम सबसे किस छोटे number से divide करें इसमें divide पूछा है कि किस सबसे छोटे number से divide करें कि 392 एक perfect Q बन जाए तो देखेंगे यहां पर टू इंटू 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 है और 7 इंटू 7 तो perfect Q बनाने के लिए सबसे छोटा number कौन सा चाहिए आपको यह perfect Q तो यह हो गया टू इंटू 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 यह perfect Q है यह छूट गया यह extra है 7 इंटू 7 के है एक्स्ट्रा है तो अगर इसको हम हटा दें तो हमारा perfect Q बन जाएगा 2 इंटू 2 इंटू 2 का ठेक है तो 7 इंटू 7 कितना होता है 49 तो सबसे छोटा number कौन सा है 49 होगा जिससे हम 392 को divide अगर कर दें तो हमारा perfect Q बन जाएगा इसका उल्टा multiplication यह पूस सकता था कि कौन सा छोटा number सबसे multiply करें कि 392 एक perfect Q बन जाएगा तो देखिए 7 इंटू 7 अल्रेटी था एक और 7 यहां पर multiply हो जाता तो हमारा perfect Q हो जाता 7 इंटू 7 का triplet बन जाता तो यह perfect Q हो जाता तो अगर यह पूस्ता question में कि हम कौन सा सबसे छोटे number से multiply करें कि 392 हमारा perfect Q बन जाएगा तो कौन सा number होगा वह 7 तो 7 इसका answer आजाएगा कि 7 से multiply करेंगा हलाकि इस question में divide पुछा है तो 49 सम डिवाइड करेंगे तो हमारा perfect Q बन जाएगा 392 कुछ properties होते हैं क्यूब उसके वह आपको याद रखने हैं जैसे कि किसी भी event natural number का event आइज है7 एवेन नंबर क्या होता है एपको से divided हो जाता है किसी वह event the a minute this 24 lack of वह b Vivian of 4 eight इन वह мें गीफियर से एपती यह वह तक हैूं औरprofits नम्बर का क्यूब भी क्या होता है और जैनी होता है और नैट्र और क्यूब भी क्या होगा odd ही होगा देखे 3 का cube 27 7 का cube 343 13 का cube 2197 तो यह सब क्या है odd numbers है understand किसी भी negative integer का cube जो होगा वो negative ही होगा किसी भी negative जैसे अगर मैं कोई आप से कहे minus 2 का cube कितना होगा तो minus 2 का cube कितना होगा 2 का number को cube करिए जो number दिया है 2 का cube 8 और उसका आगर minus का square में क्या होता था plus हो जाता था अगर minus 2 का square आप करिएगा अगर आपसे पूछे कि minus 2 का square कितना होगा तो वो कितना होता था 2 का square 4 और minus minus क्या हो जाएगा plus minus भी दो बार multiply होगा न तो minus into minus क्या हो जाएगा plus minus 2 का square plus 4 आता था but minus 2 का cube कितना होगा minus 2 into minus 2 into minus 2 तो 2 into 2 into 2 यह तो 8 आ जाएगा अब minus minus को multiply के रहे minus into minus plus यह दोनों मिलके तो plus हो गए अब plus into minus यह क्या होता है minus plus into minus क्या होता है minus तो minus बचेगा यहाँ पर minus आ जाएगा इसलिए आब आगे से याद रखेगा किसी भी negative number का cube होता है minus अगर लगा होगा number का number के आगे उसका अगर आपसे cube पूछेगा कोई तो answer में भी number का cube निकालके direct लिके और उसके आगे minus लगा दीजे simple ठेक है किसी भी rational number का cube उसका numerator का cube upon denominator का cube हो जाता है अगर p upon cube कोई number है जैसे 7 upon 8 है यहाँ पर 7 upon 8 का पूछ दिया cube बताओ तो क्या करेंगा आप 7 upon 8 का whole cube इसका मदलब क्या होता है numerator का cube करिए 7 का cube 7 का cube upon 8 का cube 8 का cube अलग-अलग cube निकाल दीजे ठीक है और दोनों के लिक दीजे तो 7 का cube होता है 343 8 का cube होता है 512 यह आपका answer आ जाएगा ठीक है एक method दिया हुआ है आपके book में column method किसी भी number का हम column method से कैसे cube निकालते हैं हाला कि यह method में बहुत अच्छा मुझे नहीं लगा क्योंकि एक तो यह time consume करता है बहुत जादा time लगता है इसमें और इतना multiply करने के बजाए आप directly उस number को आपको आपको क्यूब डारेक्ट आजाएगा हाला कि आपके book में दिया हुआ है तो आप हम इसको पढ़ेंगे column method क्या होता है जैसे एक number है cube निकालने का तरीका पता चलिए उस number को तीन बार multiply कर देना है simple तरीका यह column method क्या होता है जैसे माली यह कोई two digit number है जैसे आप example दिया है 72 का 72 का cube निकालना है एक काम आप कर सकते है 72 into 72 करिए फिर उसको जो answer आएगा फिर उसको आपस से 72 से multiply कर दिए तो आपका cube आ जाएगा एक और तरीका होता है a plus b का whole cube के formula इसको कहते है column method a plus b का whole cube formula क्या होता है a cube plus 3 a square b plus 3 a b square plus b cube आप इसको अलग-अलग column में लिख लिजे column 1 में आप लिखे a cube चेक है यह रहाँ पर column 2 में लिखे 3 a square b column 3 में लिखे 3 a b square column 4 में लिखे b cube चेक है यहाँ पर a और b क्या है a और b digits है जैसे यह 7 हो जाएगा a और 2 हो जाएगा b a b ऐसे करके जो भी two digit number है left वाले को a मानना है और right वाले को b मानना है तो अब क्या करीए सबसे पहले अब सभी का जो जो formula है उसमें value put करके answer पहले निकाली a का cube यानि कि 7 7 का cube कितना होगा 3 4 3 अब नीचे नहीं देखना है नीचे भी मत देखिए ठीक है अभी पहला step यहां पर यहां तक है ठीक है यह ऐसे ऐसे करगे तो पहले a का cube है पहले formula column में तो a का cube 7 का cube हो जाएगा अगले formula में क्या है 3 a square b 3 into a square a square कितना है 7 का square 7 का square 49 होता है into 2 2 क्यों क्या है b equal to क्या है 2 3 into a square into b multiply कर यह answer आएगा 294 आएगा ठीक है नीचे में देखिए अभी बस उतना है पहला step करना है फिर 3 a b square निकालिए 3 into 7 into b square तो 2 का square यहां पर 84 आजाएगा और last में है b cube 2 का cube 8 तो अब क्या करना है आपको simple आंसर लिखते जाएगे सबसे पहले सबसे right most सबसे last column है उसको सबसे इधर लिखे जैसे 8 unit place पर क्या लिखेंगे 8 अब अगले column में आएगे पहला step आपको clear हो गया होगा अब अगले column में आते हैं 84 है 84 का unit digit आप लिखेंगे क्या है unit digit 4 है आप 4 को यहां पर लिख दीजें ठेक है 10s digit क्या हो गया 4 हो गया अगला जो number यहां पर रह गया है वो क्या रह गया है 8 इस number को जो अगला यहां पर number है column 2 में इसमें जोड दीजें 294 आ था ना उसमें इस number जो बचावा number है इसको add कर दीजें 294 प्लस 8 कितना आजाएगा 302 अब 302 का unit digit क्या है 2 तो 2 यहां पर लिख दीजें और जो 30 बचाएना यहां पर 30 इस 30 को अगले number में जोड दीजें जो यहां पर 343 आया था ना उस 343 में 30 को add कर दीजे कितना आएगा 373 तो इसके आगे लिख दीजे 373 यह आपका cube आ जाएगा 72 का cube तो कुल मिला कि multiply कर रहा है आप ध्यान से देखेगा तो सब जाएगा multiplication ही है आप directly इसको यहां ऐसे भी कर सकते हैं ठीक है मैं column method बहुत नहीं suggest करूंगा अगर आपके book में दिया हुआ है तो आपको यह पता होना चाहिए क्योंकि question आ सकता इससे column method यह था आपका ऐसे करके आप किसी भी number का column method से cube निकाल सकते हैं कुछ questions हैं आप आसानी से solve हो जाएंगी बहुत यासान असान है perfect cube पूछा है odd natural number का cube पूछा है even natural number का cube पूछा है directly directly perfect cube पूछा है true या false होगा की नहीं क्या 392 perfect cube है 392 तो हमने पीछे solve भी किया है आपको चेक करना है इसका factor निकाली है triplets बनाए triplets बनाके चेक करेए अगर बन जा रहा है तो perfect cube है अगर नहीं बन रहा है तो perfect cube नहीं ठेक है तो यह था यहां तो आपका cubes cube कैसे निकालता है अगला आता है cube root cube root क्या होता है कैसे पहले दिखाते हैं किसी number का cube root जैसे माल लिजे कोई number है x इसका cube root को हम कैसे लिखते हैं ऐसे under root यह हो गया और सबसे आगे यहां पर 3 लिख देंगे चोटे में चीक है मैं फिर से एक बार मिटा के इसको देखें सबसे पहले एक कोई number है x इसका under root ऐसे लिखके अगर बस इतना रहेगा तो यह तो square root हो गया और cube root अगर लिखना होता है तो यहां पर हम इसी इसके ऊपर हम छोटा सा 3 लिखते है तो इसका मतलब क्या होता है कि इस x का cube root निकालना है और cube root ऐसे लिखा हुआ है iska मतलब क्या होता है x की power में 1 upon 3 जैसे under root x का मतलब क्या होता था x की power 1 upon 2 यह होता था x की power 1 upon 2 वैसे ही Q root of X क्या होता है X की पावर में 1 upon 3 तो ये चीज होता है Q root अब निकालते कैसे हैं अब देख लीजिए इसका नाम क्या होता है X को कहते है radicand जो अंदर वाले नमबर है उसको कहते है radicand और जो ये 3 बाहर वाले यहाँ पर है इसको कहते है radical यहाँ पर जो नमबर होता है बाहर इसको कहते है radical और अंदर वाले नमबर हो कहते है radicand यह आप याद रख सकते है देखे आप देखे एक तो ये तरीका दिया हुआ Q root निकालने का subtraction method एक नमबर होता है formula से एक नमबर आता है जैसे 1 then अगला नमबर 1 प्लस यहाँ पर कुछ नमबर आएगा upon 2 into 6 यह formula है ठीक है यह पहला नमबर तो 1 होगा पहला नमबर क्या होगा 1 सबसे पहले 1 minus करना उसमें से 1 minus करने के बार अब यहाँ पर number change करते जाना है और वही number जो total आएगा यह total solve करके जो आएगा उसको हम लिखते जाएगे तो अगला number क्या आएगा यहाँ पर लिखेंगा हम पहला number 2 into 1 तो इसको solve करेगा तो क्या आएगा 2 into 1 क्या आएगा 2 से 2 कट जाएगा 1 1 into 1 1 और 6 बचा 6 into 1 1 6 into 1 6 और 6 plus 1 7 तो यहाँ पर कितना आजाएगा total equal to 7 तो अगला number क्या आजाएगा 1 के बाद 1 subject करेगा फिर जो number आएगा subject करने के बाद उसमें से 7 minus करेगा फिर अगला number यही पर अब देखें इसी formula में मैं आपको समझाता हूँ इसी formula में देखेंगा यहाँ पर 2 into 1 ना लिखके यहाँ पर आप वो क्या लिखना है जेखें नीचे तो यह 2 है अब यहाँ पर क्या लिखना है 2 into 1 ना लिखके अब अगला number क्या आगा देखे 3 into 2 3 into 2 ठेक है तो अब इसको solve करेगा तो कितना आएगा 19 कितना आएगा 19 तो यह देखेंगा अगला number 19 ऐसे ही आपको change करते है यह बस यहाँ वाला number जो है वही change हो रहा है बाकि देखें जो formula है यह total formula यह number बाकि सारा same है बस यह उपर वाला number change होता है और एक बार आपको दिख रहा है कैसे हो रहा है पहले 2 into 1 फिर 3 into 2 फिर 4 into 3 अगले में 5 into 4 फिर 6 into 5 फिर 7 into 6 ऐसे करके मतलब आपको number solve करते है और निकालते है तो यह जब solve करेंगे तो number आपके आएंगे 1, 7, 19, 37, 61, 91, 127 ऐसे करके आपके number आते जाएंगे ठीक है तो इन आपको क्या करना है यह दिखेंगे यहाँ पर इसके आगे भी number आता जाएगा तो आपको क्या करना है यह सारे number minus करते जाना है जो भी number का आपसे cube root पूछा है कि इसका cube root निकालो आपको उस number में से minus करते जाना है 728 minus 1 कितना आएगा 727 अब 727 में से 7 minus करिए अगला number 7 है तो 7 minus करिए फिर इस number में से 19 minus करिए फिर जो number आएगा उसमें से 37 minus करिए अब ऐसे करें कि minus तब तक आप करते जाएए जब तक कि 0 ना आ जाएए यह देखें लास्क में 0 आगया नो ठेक है जिस number पी 0 आएगा वहीं पर आप रुख जाएए उसके बाद count करिए यह आपने total कितनी बार minus किया है तो कितनी बार minus किया है count करते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारफ पार ठेक है तो total आपने 12 times minus किया है और minus करने के बाद 0 आगया है 0 आएगा तभी वो perfect Q होगा क्यूब रूट उसका निकल सकता है ठीक है perfect Q अगर 0 नहीं आता है तो आप minus करते जाएए अगर last में आके कोई number रह जाता है यानि कि वो perfect Q नहीं है क्यूब रूट उसका भी निकलेगा बट वो decimal में आएगा और decimal वाला अभी आप मतलब नहीं solve करीए पहले आसान वाले solve करना सीख जाएए आगे classes में या हो सकते आगे subject में चेप्टर में वो सब आएगा अभी फिलाल आपको directly cube root perfect cube जो होते है perfect natural number के cube उसका find out करना है तो आपको जैसी पता चला कि मैंने 12 times minus किया है तो आपको directly लिख देना है कि cube root of this number will be 12 जितनी बार minus किया है वही वो value है उसका cube root का value है समझने आगे तो यह होता है subtraction method एक और method है यह unit digit का यह method बहुत ही काम का नहीं है यह method तभी आप निकाल सकते हैं जब perfect cube हो कोई number क्या हो perfect cube perfect cube यानि कि जैसे आपने उपर आप ही solve किया नो वैसे ही perfect यह होगा तभी वो valid है यह उपर ओला ही method और नीचे वाला भी जो आप पढ़ने वाला है unit digit इसमें आपको क्या करना है मैं आपको समझाता हूँ जैसे एक number है यह 389017 इसका आप से कह दिया cube root निकालो निकालने के लिए आपको क्या करना है सबसे पहले unit digit पे जो number है unit digit का है 7 इसको आपको मन में calculate करना है कि कौन सा ऐसा natural number है 1 से लेके 10 के बीच में जिसका cube root 7 आता है जिसका cube cube अगर करें उस number का 1 से लेके 10 के बीच तो cube उसका 7 आता हो मैंने starting बता था ना कि 1 से लेके 10 के सारे cube के value याद रखने तो यह देखे यहाँ पर फिर से देखे उसका काम ऐसे question में काम आएगा तो कौन सा number है जिसके cube करने में 7 आता है unit digit पे यह रहा 7 और किसी में आ रहा है कि है सिर्फ 3 में ही आ रहा है यहाँ पर तो 3 पहले पता चल गए हमको कि 3 के cube में 7 आता है तो आप क्या करिए यहाँ पर इस question में जैसे आपको पता चल गए कि यहाँ पर यह 3 का cube 7 आता है 3 के cube में तो आप पहले क्या कर लिजे unit digit पे 3 लिख लिजे ठेक है unit digit हो गया इसका cube root का unit digit क्या हो गया 3 अब आपको क्या करना है एक बार आपने unit digit निकाल दिया अब आपको चेक करना है क्या करना है simple पीछे के जो 3 नंबर है पीछे से जो भी 3 नंबर है उसको आपको cut कर देना है यानि कि 7, 1 और 0 इसको cut कर देना है सर्फ पीछे के 3 डिजिट cut कर देना है अब क्या बचा 389 389 बचा अब आपको यह चेक करना है 389 के pass का सबसे pass का cube कौन सा होगा तो 389 के वापस हम वो जो value हमने याद किया है उसमें हम चलते है तो 389 का सबसे pass का cube कौन सा है देखे यह रहा 7 मैं एक बार color change करके highlight करता हूँ ताकि आपको समझ में आए यह रहा 7 ठीक है यह दिख रहा आपको 7 यह उससे छोटा होना चाहिए जो वहाँ पर क्या number था 389 तो 389 से सबसे छोटा कौन सा perfect cube का number है तो इससे छोटा क्योंकि 8 का cube क्या हो जा रहा है 512 जो कि 389 से बड़ा हो जा रहा है तो उसको नहीं देखना है उससे छोटा कौन सा है 7 का cube 343 तो यह 7 का cube क्या हो जाएगा इससे छोटा है तो अगला number जो होगा 10th digit पर जो आएगा यहाँ पर वो क्या आजाएगा 7 आजाएगा यहाँ पर unit digit हमने निकाल लिया था 3 और 10s का digit का आजाएगा 7 तो आप डारेक्ली लिख सकते हैं कि 389 389 017 73 इसका cube रूट होगा यानि कि 73 का cube करेंगे तो यह पहला वाला number आएगा ऐसे ही आपको देखे एक और example यह रहा 466 56 सरसे पहले चेक करें कि किस number के 1 से लेकर 10 के बीच में कौन से number के cube में unit digit पर 6 आता है तो सिर्फ 6 ही ऐसा number है जिसका cube करेंगे तो unit digit पर क्या आएगा 6 आएगा 6 आएगा सरसे पहले क्या आएगा 6 आगया अब क्या चेक करेंगे पीछे से 3 digit कट कर दीजे क्या बचा 46 अब 46 से छोटा या तो exactly वही है 46 किसी का cube होता है क्या नहीं होता है 46 से छोटा सबसे छोटा कौन सा cube होगा वह आपको चेक करना है 46 से छोटा कौन सा cube होगा देखिए 3 का cube होता है 27 3 का cube होता है 27 और 4 का cube होता है 64 तो 4 cube बड़ा हो जा रहा है तो 4 नहीं लेंगे कौन सा लेंगे 3 तो 3 का cube 27 जो इससे छोटा है तो यहां पर 10th digit पर क्या लिए देंगे 3 तो यह इसका answer क्या जाएगा 36 4, 6, 6, 5, 6 का cube root कितना आएगा 36 आपको समझ में आया होगा अगर आपको समझ में नहीं आया है तो आप फिर से वीडियो को back करिए और फिर से सुनीं उसको वीडियो को slow कर लिए और फिर से उसको सुनीं देखिए आपको समझ में आजायगा असानी से तो यह method कहलाता है unit digit method cube root using unit digit method और देखें यह दोनों जो आपने cube root निकाला है वो cube root आपका perfect cube का ही निकलेगा यानि किसी ना किसी natural number का cube होगा तभी हो निकलेगा अगर कोई अटपटांग number है जो की natural number का cube नहीं है कोई और number का decimal number का cube है तो वो भी निकलता है बट अभी आपके syllabus में नहीं है तो वो नहीं बताया जा रहा है ठीक है एक और तरीका है cube root निकालने का factor वाला वो सबसे आसान तरीका है जो कि मैंने starting आपको सिखाया था कोई भी number है उसका factor करिए 7408 इसका factor निकाल दीजे यह सारा factor निकालके multiplication formula लिख दीजे ऐसे है 2 x 2 x 2 3 x 3 x 3 7 x 7 x 7 ऐसे पूरा करके लिख दीजे उसके बाद triplet बनाईए 3-3 का pair बनाईए पीछे से 7-7 का ऐसे pair बन रहा sorry triplet बन रहा फिर 3-3 का triplet बन रहा है फिर 2 का triplet बन रहा है यानि कि सारे number triplet बन रहा है तो आपको cube निकल जाएगा पहले वाले में से एक number लिजे 2 का cube है 2 ले लिजे अगले वाले में से 3 का है तो 3 ले लिजे और यह 7 का है triplet तो 7 ले लिजे इन सब को multiply कर दिए 2 x 3 x 6 6 x 7 x 42 यानि कि 42 answer आजाएगा 7, 4, 0, 8, 8 यह किसका cube root है 42 का cube root है 42 चेक है यानि कि 43 का cube करेंगे तो यह value आएगा तो यह हो गया आपका factorization method यह सबसे आसान method है आपको समझ में भी आगे हो starting में भी जैसे square निकालते थे आसानी से वैसे यहाँ पर भी cube root आप निकाल सकते हैं similarly cube root of a negative negative number negative number का भी cube आसानी से निकल जाएगा कैसे आपको simple minus बाहर ले लेना है जो भी number अंदर है जैसे minus 2744 है minus 2744 इसका cube root निकालने को अगर आपसे कहा दे minus 2744 तो क्या करेंगे आप simple यह minus को बाहर ले लेजे और cube root को ऐसे रहने दीजे और 2744 का cube root निकाल लिए 2744 का cube बहुत सारे तरीके आपने सीख लिए है ठीक है तो किसी method से से यान factorization method से cube root निकाल दिया है ठीक है तो cube root निकाल लिए और बाहर minus है इसको solve करिए इसका answer आएगा 14 तो minus 14 बाहर minus है अंदर 14 multiply कर दीजे minus 14 इसका answer हो जाएगा ठीक है तो minus का negative number का cube root भी आसानी से निकल जाएगा negative number का square root नहीं निकलता है वो आपने पिछली क्लासे पढ़ा था negative number का square root किसी भी negative number का square root नहीं निकलता है निकलता है बट अभी आप यह ही बता देने आपको निकलता है बट उसका एक अलग पूरा topic ही है वो आप बड़ी क्लासे में आके पढ़ेंगे ठीक है 11, 12 में hopefully आप 11, 12 में जाके उसको आप पढ़ेंगे अभी नहीं पढ़ना है बट अभी के लेवल पर आपसे कोई पूछे कि नेगेटिव नंबर का square root क्या होता है आपको कहा देना है undefined होता है बट नेगेटिव नंबर का cube root को पूछे तो simple negative को बाहर ले लिजे और उसका cube root निका लिजे जो number बचाओ और जो उसका cube root आएगा उसके आगे minus लगा दीजे वही आपका answer हो जाएगा ऐसे आपका किसी integer का जैसे आगर मालीजे अलग-अलग number दिया हुआ 8 into 64 और कहा दे कि इसका cube root निकाली तो आपको क्या करना है simple 8 का अलग cube root निकालना है 64 का अलग cube root निकालना है 8 का अलग cube root निकालना है और 64 का अलग cube root निकालना है अलग-अलग निकाल के इसको solve कर दीजे 8 का cube root होता है 2 64 का होता है 4 2 into 4 क्या आजएगा 8 ऐसे ही minus 216 और 1728 तो क्या करना है minus 216 का अलग cube root निकाली है यह रहा अलग और 1728 का अलग cube root निकाली है इसको हम कैसे लिख सकते हैं जैसे किसी नंबर का अगर ऐसे square root है जैसे 4 into 16 तो हम इसको कैसे लिखते थे हैं square root में under root 4 into under root 16 दोनों नंबर को हम अलग-अलग under root में लिख देते थे न वैसे ही cube root में भी है तो minus इसका total का cube root अगर आपसे पूछा है यह ऐसे तो आप क्या करेंगे इसको आधा-धा तोड़ दीजे अलग-अलग multiply ऐसे करके बीच में multiply के sign आएगा और cube root अलग-अलग लिख लिजे और दोनों का अलग-अलग cube root निकाल लिजे negative number में पहले minus 12 लिख लिजे और 216 किसका cube root होता है आपको आसानी अगर directly याद नहीं है तो आप directly आप factorism method से आप याद कर सकते हैं और निकाल सकते हैं अगर याद भी है तो आप आसानी से याद देखिए मिनलब solve भी हो जाएगा जैसे 6 का cube root आपने उपर अगर 1 से लेके 10 याद है तो आपको याद होगा 6 का cube root होता था, cube होता था 216, तो minus 6 हो जाएगा minus 216 का cube root, minus 6, ऐसे 1728 का cube root है अभी आपने उपर निकाला था 12 का, ठेके, तो दुबारा से अगर नहीं याद है तो देखिए, दुबारा से आसानी से आप find out कर सकते हैं, ठेके ने यह देखिए दुबार निकाल के multiply कर दिए, तो minus 6 into 12 का हो जाएगा, 126 जा 72, और minus यहाँ पर है और इसका प्लस है, तो minus into plus क्या होता है, minus होता है, तो minus आगया जाएगा, तो minus 72 answer आजाएगा, ठेके, इस तरह करके आप किसी भी number का cube root निकाल सकते हैं, ठेके, अगर आप से आप पूछ दे कि cube root of a rational number, cube of a rational number तो आपने समझ लिया था उपर, कि माली यह p upon q कोई number है यहाँ पर, तो इसका cube अगर पूछेगा, तो आपको क्या करना है, p cube upon q cube, numerator का cube निकाल देजे और denominator का cube निकाल देजे, वही आपका answer हो जाएगा, ऐसे यह आप से पूछ सकता है, cube root of a rational number, p upon q, तो simple यह भी वही तरीका है, cube root of numerator upon q root of denominator, बस, इसका अलग cube root निकाल देजे, इसका अलग, और upon में लिख दीजे नंबर, जो भी नंबर आएगे, मालीजे, यहाँ पर कुछ भी नंबर x आता है, यहाँ पर y आता है, x upon y इसका answer आजाएगा, तो जैसे आप cube निकाल देजे, वैसे से वही question जो आपने starting अपड़ा था, कि किस सबसे छोटे number से हम इसको divide करें, कि हमारा यह perfect cube बन जाएगा, तो आप क्या करिए इसका factor निकाल लीजे, और factor निकाल के check करिए, देखिए, 33 का pair बन रहा है, 3 का triplet बन रहा है, 7 का triplet बन रहा है, बट 13 का नहीं बन रहा है, तो किस question वापस है, यहाँ पर आया हुआ है, बड़ा number देखके आपको डरना नहीं है, वही सारे questions हैं फिर से, आप process करिएगा, आसानी से solve हो जाएगे, minus देखके डरना नहीं है, अगर नहीं समझ में आया है, फिर से आप वीडियो को पीछे करिए, उसको देख फिर से देखिए, आपको समझ में आजाएगा असानी से, तो next chapter मिलते हैं, next video में, thank you